ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कन्या यानी कि वर्गों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है मार्च 2024 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा मार्च का महीना कन्या के लिए? आ, मेरा मासिक राशिफल जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत, और कुछ विशेष उपाय वीडियो के अंत में बताता हूँ। यदि आपको अपनी लग्न राशि पता है वहाँ से देखिएगा, जिनको नहीं कंफर्म वो अपनी चंद्र राशि से भी देख सकते हैं। टेक्निकली कन्या लग्न और कन्या राशि चंद्र राशि के लिए, कन्या लग्न राशि के लिए और कन्या चंद्र राशि के लिए अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते, क्योंकि ग्रहों की गोचरीय स्थिति पर आधारित होते हैं राशिफल और अलग अलग उनकी उनकी पोजीशंस नहीं हो सकती। तो यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि कन्या है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को अवश्य देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं सामान्य विश्लेषण से। शुरुआत करते हैं सामान्य विश्लेषण के साथ। आ, ये महीना कहीं ना कहीं बहुत इवेंटफुल रहने वाला है, क्योंकि इस महीने में बहुत बदलाव होने वाले हैं, ग्रहों के बदलाव होने वाले हैं, ग्रहों के अलग अलग योग बनेंगे, युतियाँ बनेंगी, और इस महीने साल का पहला चंद्र ग्रहण भी लगने वाला है। आ, मंगल यहाँ पर आकर आ, जब अपना राशि पतन करेंगे, शनि के साथ युति बनाएंगे, जो थोड़ी विस्फोटक योग या विस्फोटक युति मैं कहता हूँ। अच्छा प्रभाव भी होता है, बुरा प्रभाव भी होता है। आ, वहीं सूर्य राहु के साथ आ जाएंगे और ग्रहण दोष युक्त हो जाएंगे। बुध नीच के हो जाएंगे और राहु के साथ आकर कहीं ना कहीं भ्रमित हो सकते हैं, और लग्न के स्वामी है तो ज़्यादा प्रभाव रहेगा। और इसके साथ ही शुक्र भी यहाँ पे आ जाएंगे और उच्च के अभि उच्च अभिलाषी हो जाएंगे, लेकिन छठे घर में वो मंगल शुक्र और शनि के साथ युति बनाएंगे और छठे घर में शुक्र थोड़े से क्षीण हो जाते हैं। और सबसे एक महत्वपूर्ण चीज़ जो थोड़ी सी आपके लिए नेगेटिव भी हो सकती है वो है कि आपके लग्न भाव, तनु भाव, प्रथम भाव में ही ग्रहण लग रहा है। और जब लग्न पर कुछ प्रभाव होता है तो जैसा मैं हर बार कहता हूं कि पूरे जीवन पर उसका प्रभाव होता है, तो इसलिए थोड़ा सा केयरफुल यहाँ पर आपको रहना पड़ेगा। शुरुआत करते हैं इस विश्लेषण का। आ, सबसे पहले आ, देखते हैं कि लग्न पर किन ग्रहों का प्रभाव है, कौन-कौन ग्रह लग्न पर सीधा इम्पैक्ट डाल रहे हैं। आ, लग्न पर हम देखें तो केतु बैठे हुए हैं। आ, पहले ही बता चुका हूं मैं, अब तो खैर चार महीने होने वाले हैं, हो चुके हैं ऑलरेडी केतु के लग्न में। तो सेहत का बहुत ध्यान दें, क्योंकि केतु रोग कारक है और लग्न में है तो रोग अवश्य देंगे। आध्यात्मिक जर्नी, आध्यात्मिक चेतना बढ़ती है और वो बढ़ती ही रहेगी।
कई लोगों की जिनकी अनटिल अनलेस कुंडली में नवम भाव बहुत ज़्यादा पीड़ित नहीं है, बृहस्पति बहुत ज़्यादा पीड़ित नहीं है, नवम भाव के स्वामी बहुत ज़्यादा पीड़ित नहीं है, उनके अवश्य धार्मिक चेतना जागृत होगी, आध्यात्मिक चेतना जागृत हो गई होगी और कहीं ना कहीं धर्म के प्रति, अध्यात्म के प्रति उनकी जो जर्नी है वो स्टार्ट हो गई होगी। लेकिन एक केतु कभी-कभी बहुत ज़्यादा डिटैचमेंट की फीलिंग क्रिएट करते हैं और उससे थोड़ा बचना है। अगर आप अपने जीवन में उस लेवल पर नहीं आ चुके हैं जहाँ पर आप डिटैचमेंट कर सकते हैं या फिर डिटैचमेंट के वर्दी हैं, अगर आप अपना पारिवारिक जो आपकी जिम्मेदारियां आपकी पूर्ण नहीं हुई हैं, तो फिर आपको उस पथ पर चलने से थोड़ा सा बचना चाहिए, क्योंकि जो डिटैचमेंट वाली फीलिंग है ये केतु के कारण बहुत ज़्यादा प्रबल कभी-कभी हो जाती है। आ, केतु जब लग्न में अकेले हैं या फिर किसी भी भाव में आते हैं तो उसके आ, आ, स्वामी हो जाते हैं, एक तरह से उसका स्वामित्व, और आपके लग्न में है यानी कि आपके पूरे जीवन पर केतु का प्रभाव। ये कुछ लोगों के लिए अच्छा भी हो सकता है, जो लोग IT आदि में और कोडिंग आदि का काम करते हैं, केतु से संबंधित कार्य करते हैं, रिसर्च कुछ करना चाहते हैं, ज्ञान अर्जित करना चाहते हैं, उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। अदरवाइज सेहत के लिए, आ, मानसिक सुख शांति के लिए, पारिवारिक सुख शांति के लिए थोड़ा सा केतु का लग्न में आना प्रॉब्लमेटिक होता है। लग्न पर और किसी ग्रह का डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं रहेगा। मंगल जब राशि परिवर्तन करेंगे, छठे घर में आएंगे, तो उनकी जब यहाँ पे आएंगे तो उनकी आठवीं दृष्टि लग्न पर रहेगी। और मंगल क्योंकि आपके लिए अष्टमेश है और तीसरे घर के स्वामी है, तीसरे घर के स्वामित्व तो ठीक है, आठवें घर के स्वामी होने के नाते जब वो यहाँ पर बैठ के विपरीत राजयोग बनाकर लग्न को देखेंगे अच्छा है, कार्य पूर्ण होंगे। लेकिन आठवें घर का स्वामित्व भी है और जब वो देखना शुरू करेंगे उसके कुछ दिनों बाद यहाँ पे ग्रहण भी लगेगा। तो ये जो महीने का अंतिम भाग है या कहिए मध्य भाग के बाद का समय है, वहाँ पर थोड़ी सी आपके लिए प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएंगी। इस महीने काफ़ी राशि परिवर्तन होंगे। बुध का होगा, शुक्र का होगा, मंगल, सूर्य, बुध शुक्र के तो दो बार होंगे, लेकिन जो उनके दूसरे राशि परिवर्तन है वो महीने के अंत में होंगे, तो उनको ज़्यादा मैं इस वीडियो में कंसीडर नहीं करूंगा। सबसे पहला राशि परिवर्तन सात तारीख को होगा, जब बुध आपके सातवें घर में प्रवेश कर जाएंगे, नीच के हो जाएंगे, और उसी दिन शुक्र भी राशि परिवर्तन करके आपके छठे भाव में आ जाएंगे। बुध की बात करें तो केंद्र में आ रहे हैं, केंद्र के स्वामी है तो राजयोग तो बनेगा, लेकिन नीच के हो गए। नीच का ग्रह मैं बहुत बार बता चुका हूं पैसा बहुत देता है, लेकिन नीच का ग्रह कौन है? नीच का ग्रह आपका लग्नेश है, तो लग्नेश का नीचस्थ होना, राहु के साथ युति, बुध बुद्धि के कारक है और आपके लिए तो परम इंपॉर्टेंट ग्रह बन जाते हैं, और उनका राहु के साथ जो युति होना है ये बुद्धि को ही भ्रमित करेगा। कहीं ना कहीं अपने आ, माइंड पर बहुत कंट्रोल करना पड़ेगा, क्योंकि ये युति जो है बुध और राहु की, स्पेशली जहां पर बुध नीच के हैं, वो व्यक्ति से कुछ उल्टे सीधे कार्य करवा सकते हैं। मैरिड लाइफ पर इसका एक नेगेटिव इंपैक्ट होगा। बिजनेस में अचानक से पैसा आ सकता है, नीच का ग्रह बहुत पैसा देता है, राहु है एक्सपेंड करेंगे, लेकिन इसके साथ ही कहीं ना कहीं नाम खराब करने का योग भी बनता है। तो थोड़ा सा बच के रहना है, क्योंकि जैसा मैंने कहा बुध बुद्धि के कारक है, नीच के हो रहे हैं। नीच का ग्रह बुद्धि का कारक, यानी कि अपने बुद्धि पर कंट्रोल नहीं कर पाएंगे और अपने सोचने समझने की क्षमता जो क्षीण हो जाएगी, कम हो जाएगी, विपरीत हो जाएगी, उसके कारण कुछ गलत निर्णय ले सकते हैं। तो यहाँ पर सात तारीख के बाद से ही आपको बहुत केयरफुल रहना है। शुक्र सात तारीख को छठे घर में आ जाएंगे। ये एक ऐसी पोजीशन है जहां पर शुक्र सबसे कम स्ट्रांग होते हैं। ये अवस्था शुक्र की अच्छी होती नहीं है। कई लोगों की कुंडली में अगर शुक्र छठे घर में है, कहीं ना कहीं पारिवारिक सुख शांति की कमी होती है, व्यवहारिक सुख शांति की कमी होती है, भौतिक सुख शांति की भी कमी होती है, क्योंकि शुक्र बहुत इंपॉर्टेंट और ये भाव है जहाँ पे वो एकदम खत्म से क्षीण हो जाते हैं। ये स्थान है, विपरीत है शुक्र का लेना देना। ये बारहवां घर है जहाँ पर सारे ग्रह थोड़ा सा व्यय हो जाते हैं, उनका खर्चा हो जाता है, वो खर्च हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर शुक्र कहीं ना कहीं सबसे सबसे पावरफुल ग्रह होते हैं और उसके विपरीत ग्रह भाव में यहाँ पर शुक्र एकदम क्षीण हो जाते हैं। तो शुक्र का यहाँ पे आना आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भाग्येश भी हैं, धनेश भी हैं। अब धनेश होने के नाते यहाँ पे आना करियर में उछाल लाएगा, पैसा ला सकते हैं, लेकिन भाग्येश का यहाँ पे आके एक तरह से क्षीण हो जाना, यानी कि भाग्य का साथ कम मिलेगा और पारिवारिक सुख शांति में भी कमी आएगी, व्यवहारिक सुख शांति में भी कमी आएगी। इसके बारे में आगे जो उनके टॉपिक्स आएंगे उसमें चर्चा करेंगे। यहाँ पे लेकिन शुक्र का आना कोई बहुत अच्छा आपके लिए नहीं दिख रहा। आ, इसके बाद राशि परिवर्तन होंगे आसपास चौदह पंद्रह तारीख को। चौदह तारीख को सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे और वो आपके सप्तम सप्तम भाव में आ जाएंगे, यानी कि मीन राशि में। और मंगल भी पंद्रह तारीख को अपना राशि परिवर्तन करके आपके छठे घर में आ जाएंगे। सूर्य की पहले चर्चा कर लेते हैं। सूर्य सप्तम भाव में मैरिड लाइफ के लिए बहुत नेगेटिव होते हैं आ, और यहाँ पर राहु के साथ भी आ गए और ग्रहण दोष लग गया कि जो ज्योतिषीय दोष होता है। बुध के साथ सूर्य हैं, बुध नीच के हैं, तो यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ पर मैरिड लाइफ पर तो इम्पैक्ट बहुत पड़ेगा। अपने नाम को लेकर थोड़ा सा वो केयरफुल रहेगा। नाम मतलब कि आपकी जो पहचान है, आपकी गुडविल है, डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ रहा है। आप कुछ लोग जानबूझकर, स्पेशली अगर देखिए नाम उन्हीं का ज़्यादा ये चीज़ इम्पैक्ट करेगी जो थोड़े से पॉपुलर हैं या किसी बड़ी पोजीशंस पे हैं, इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे हैं, वो प्राइवेट जॉब्स हो, गवर्नमेंट जॉब्स हो, पॉलिटिक्स हो, जहाँ पर आप you are in power, you have a name, तो उसको ख़राब करने का प्रयास होगा। और जनरल लोगों को भी कहीं ना कहीं यहाँ पर उनका नाम किसी गलत चीज़ में आ सकता है। संगत पर बहुत ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे अधिकतम क्या होता है कि व्यक्ति खुद भले ही कुछ गलत करे ना करे, अपनी संगत के कारण थोड़ी सी नेगेटिव चीज़ में फंस जाता है। तो इस चीज़ में आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा।
और सूर्य यहाँ पर है, आपके बारहवें घर के स्वामी हैं, लग्न को देख रहे हैं, यानी कि खर्चे भी आपके इस महीने बहुत बढ़ने वाले हैं। तो थोड़ा सा ऑन the negative side है महीना। अच्छी चीज़ है मंगल कहीं ना कहीं बहुत अच्छी अवस्था में है। अगर सिर्फ शनि की अभियुति की बात नहीं कर रहा, अकेले मंगल का छठे घर में आना बहुत अच्छा होता है। और वो यहाँ से लग्न को देखेंगे तो आपको एक कॉन्फिडेंस, एक साहस देंगे, एक ऊर्जा देंगे कि हाँ प्रॉब्लम्स हैं तो उससे हम निकलेंगे भी। ये मंगल का, ये केवल एक ही ग्रह है जो व्यक्ति को, जो गिरे हुए व्यक्ति को उठाता है, वो है मंगल। क्योंकि मंगल कॉन्फिडेंस है, मंगल साहस है, पराक्रम है। गिरे हुए व्यक्ति को ऊंचाई तक पहुंचाना मंगल का काम होता है। तो यहाँ पर मंगल अच्छी अवस्था है तो प्रॉब्लम्स तो आएंगी, लेकिन मंगल यानी कि आपके अपने एफर्ट्स द्वारा आप उनसे निकल पाएंगे, ये एक अच्छी चीज़ दिख रही है। लेकिन मंगल शनि की युति थोड़ी सी विस्फोटक होती है। अब ये अच्छा प्रभाव देगी करियर में, क्योंकि अर्थ त्रिकोण है, अच्छा प्रभाव देगी लीगल केसेस में, फंसे हुए कामों में, लेकिन बुरा प्रभाव गुस्सा। मंगल वैसे ही लग्न को देख रहे हैं, शनि के साथ युति विस्फोटक युति होती है। एक तरह से मंगल का राहु केतु के साथ होना भी अंगारक दोष का होता है। उसी प्रकार से जब वो शनि के साथ आते हैं तो भी वो कहीं ना कहीं अंगार की तरह भभक उठते हैं। तो थोड़ा सा अपने एग्रेशन पर कंट्रोल कीजिएगा। यहाँ पर आपके शत्रुओं पर आप हावी तो रहेंगे, लेकिन आपके शत्रुओं की संख्या बढ़ना शुरू हो जाएगी। आप देखेंगे जो लोग आपसे कुछ ज़्यादा बोलते भी नहीं थे, आपके खिलाफ कभी नहीं गए, वो भी यहाँ पे आपके खिलाफ जाएंगे। और ये वो समय है जब आपके चाचा, फूफा, मामा यानी कि जो पास के रिश्तेदार हैं वो आपको तंग कर सकते हैं, उनके द्वारा कोई कष्ट पहुंच सकता है। तो थोड़ा सा इसको लेकर भी आपको ध्यान देना है। तो देखिए महीना मिला जुला सा ही है। आ, हाँ, इंपॉर्टेंट चीज़ बहुत भूल गया, आ, ग्रहण आपके लग्न में लग रहा है, ये अच्छी चीज़ नहीं है। आ, कुछ सेंसिटिव स्थानों में, लग्न में, अष्टम में ग्रहण का लगना आ, अच्छा नहीं होता। वैसे ही केतु लग्न में गोचर कर रहे हैं तो 25 तारीख को यानी कि होली वाले दिन लग्न में ग्रहण लगेगा और ये सेहत पर डायरेक्ट इंपैक्ट डालेगा। जीवन में अचानक से अप्स एंड डाउन्स आ सकते हैं। हर एरिया, जैसा मैंने कहा लग्न से जीवन का हर एरिया, हेल्थ, वेल्थ, हर सब कुछ, व्यवहारिक जीवन, वैवाहिक जीवन, प्रेम संबंध, कुछ भी है उसका लग्न से संबंध होगा ही होगा। तो जब लग्न में ही ग्रहण लग रहा है कि हर चीज़ में अनिश्चितता, हर चीज़ में अंधेरा, और सबसे ज़्यादा इंपैक्ट इसका सेहत पर पड़ेगा। बहुत केयरफुल रहेगा। महीने के अंतिम भाग में ग्रहण का प्रभाव कुछ दिन पहले से लगता है और कुछ दिन बाद तक रहता है, तो बहुत केयरफुल आपको इस महीने में रहना पड़ेगा। विशेष प्रेडिक्शन, डिटर्मिनेशन बढ़ेगी मंगल के कारण। आ, प्यार से बात कीजिएगा, उससे कई प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, बढ़ने से बच सकती है। कॉन्फिडेंस अवश्य आएगा, फैमिली का साथ मिलेगा, लेकिन फैमिली से संबंध पर ध्यान दीजिएगा क्योंकि अपनी वाणी के कारण फैमिली से संबंध बिगाड़ सकते हैं। आगे की सोचने का आपको एक मौका मिलेगा, जीवन में बैलेंस रहेगा और कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स जो आ रही थी उनका अंत होकर जीवन को एक नई राह भी इस महीने प्राप्त हो सकती है। मुश्किल महीना रहेगा, लेकिन अच्छी चीज़ ये दिख रही है कि मुश्किलों से निकलकर भी अपने लिए कोई रास्ता अवश्य निकाल पाएंगे। कहीं ना कहीं अपने फिजिकल और मेंटल दोनों ही सेहत पर आपको ध्यान देना है और आपको जीवन में क्या चीज़ प्रसन्नता देती है उस चीज़ पर अपना टाइम डिवोट करना है इस महीने। जितना आध्यात्मिक रहेंगे, जितना ईश्वर के सानिध्य में रहने का प्रयास करेंगे, उतना आपके लिए महीना अच्छा है। जहां आपने कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों से दूर होने का प्रयास किया, वहीं पे प्रॉब्लम भी थोड़ी सी बढ़ेगी। तो मिला जुला सा थोड़ा महीना है। जो नेगेटिव चीज़ें कही हैं, स्पेशली ग्रहण युक्त वाली चीज़ें, उन पर आपको काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा। हैं करियर की तरफ। करियर के लिए मिला जुला सा महीना दिख रहा है। प्रमुख चीज़ ये है कि दसवें भाव के स्वामी बुध इस महीने नीच के हो रहे हैं, जो आपके लग्न के स्वामी भी हैं। वो यहाँ पर आ जाएंगे सात तारीख को, सूर्य यहाँ पर आ जाएंगे चौदह तारीख को, मंगल यहाँ पर आ जाएंगे पंद्रह को, शुक्र सात को। अब यहाँ पर अच्छी चीज़ ये है कि आपका जो छठा भाव है, जो अर्थ त्रिकोण है, वो स्ट्रांग हो गया है। शुक्र के कारण नहीं, लेकिन मंगल के कारण, क्योंकि मंगल छठे भाव में बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं। मंगल विपरीत राजयोग भी बना रहे हैं क्योंकि आठवें घर के स्वामी हैं। तो ये आपको कार्यक्षेत्र में अच्छा कार्य करने का अवसर देगा, आगे बढ़ने का अवसर देगा, दुश्मनों पर, कॉम्पिटिटर्स पर, अपने कलीग्स पर हावी रहेंगे। लेकिन शुक्र अर्थ त्रिकोण में यानी कि ऑफिस पॉलिटिक्स भयंकर रहेगी। मंगल आपके शत्रुओं को आपको परास्त तो नहीं करने देंगे, लेकिन इतने सारे ग्रहों का छठे घर में होना यानी कि आपके शत्रु कार्यक्षेत्र में बढ़ते रहेंगे और अनजान शत्रु यानी कि आपको पता भी नहीं चलेगा कौन आपके विरुद्ध हो गया इस महीने, तो वो एक नेगेटिव चीज़ है। अब सप्तम के स्वामी, सॉरी दसवें के स्वामी का सप्तम में आना, अपने से दसवें स्थान में आना अच्छा होता है, प्रमोशन के चांसेस मिलते हैं। सूर्य का भी सप्तम में आना प्रमोशन के चांसेस बना देता है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पर सूर्य राहु के साथ दोषयुक्त हो गए और बुध नीच के हो गए और राहु के साथ हो गए। प्रॉब्लम ये दिख रही है कि हाँ, योग तो बन रहे हैं प्रमोशन के, पैसा भी इस महीने बढ़ेगा। अगर आपके आ, करियर में एक्स्ट्रा पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटीज़ होती है, कई ऐसे करियर्स हैं आज की डेट में जहाँ पे परफॉर्मेंस बेस्ड पैसा मिलता है, एक्स्ट्रा इंसेंटिव्स मिलते हैं, कई चीज़ें होती हैं, तो वो तो दिख रहा है। लेकिन यहाँ पे हाथ आई प्रमोशन हाथ से निकल सकती है। कारण यही है कि नीच के बुध सप्तम में है, प्रमोशन के लिए सप्तम भाव बहुत इंपॉर्टेंट होता है दसवें के साथ, और सूर्य भी यहाँ पर है जो दोषयुक्त है क्योंकि ग्रहण दोष है, तो होगा ये। और क्योंकि शुक्र छठे में है तो ऑफिस पॉलिटिक्स, तो ये हो सकता है कि जिसकी दशा अंतर्दशा बहुत अच्छी है उनके तो यहाँ पे प्रमोशन के योग है, लेकिन अगर सामान्य दशा अंतर्दशा भी है और बुरी है तो उनके लिए ये होगा कि कहीं ना कहीं सब कुछ आपको दिखाएंगे कि हाँ आपकी प्रमोशन की बात चल रही है, इस बार तो हो ही जाएगा, लेकिन एंड में आकर चीज़ें बदल जाएंगी। कहीं ना कहीं आपकी जगह किसी और का प्रमोशन हो सकता है और उसका एक कारण ऑफिस पॉलिटिक्स भी होगा और एक कारण आपके बॉसेस भी होंगे जो आपको हमेशा बोलते रहते थे कि हाँ भाई आपका ही अप्रेजल में इस बार आपको आगे बढ़ाएंगे, और वही कुछ ना कुछ गड़बड़ यहाँ पर कर देंगे।
तो उस हिसाब से थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है। अदरवाइज इस महीने अच्छा कार्य करने का अवसर मिलेगा, अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका मिलेगा और आपके कार्य के द्वारा अपने करियर में एक स्टेबिलिटी आप अवश्य ला पाएंगे। बिजी इस महीने काफ़ी आप रहने वाले हैं। विशेष प्रेडिक्शंस, पैसा बढ़ता हुआ दिख रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ भी आएंगी, लेकिन कंफ्यूजन बहुत रहेगी आपके मानसिक, आपको मानसिक रूप से। अपने बॉसेस से थोड़ा बच के रहें। सरकारी जॉब करते हैं तो कहीं ना कहीं प्रमोशन के योग यहाँ पर बन रहे हैं। एक तरह से अच्छा काम करके करियर से सेटिस्फेक्शन तो प्राप्त होगी, लेकिन क्योंकि आगे नहीं बढ़ पा रहे या नहीं बढ़ पाए उसका भी दुख साथ में रहेगा। गुस्से से बचें क्योंकि छठे भाव में मंगल शनि गुस्सा बहुत देते हैं और वो करियर का भी एक इम्पॉर्टेंट स्थान है, तो यहाँ पर भी थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। इस महीने आर्ग्यूमेंट्स होने की संभावना अपने कार्यक्षेत्र में आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। यदि आप finance, IT, software, coding, research, technology, science, education, सरकार से संबंधित, हॉस्पिटैलिटी, इनसे जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं तो महीना आपका अच्छा जाएगा। चलते हैं बिजनेस की तरफ। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए कैसा रहेगा महीना? देखिए, सप्तम में राहु है जो वैसे तो ठीक होते हैं बिजनेस के लिए, लेकिन बुध का यहाँ पे आना और नीच का हो जाना, ये भी कोई बुरा नहीं होगा। पैसा बिजनेस में बहुत आएगा, लेकिन प्रॉब्लम स्टार्ट होगी बिजनेस में सूर्य के राशि परिवर्तन के बाद, जो होगा चौदह तारीख को। मंगल भी चौदह को यहाँ पे, पंद्रह को यहाँ पे आ जाएंगे, शुक्र सात तारीख को यहाँ पे आ जाएंगे। बुध के कारण पैसा अचानक से आ सकता है, लेकिन जब सूर्य यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पर सूर्य राहु का ग्रहण दोष लग जाएगा, क्या बन जाएगा, तो यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। दो तीन प्रकार की तो सरकार से बाधाएं आएंगी। बुध नीच के हैं यानी कि डॉक्यूमेंट्स में कोई प्रॉब्लम आ सकती है, कोई लिखा पढ़ी का काम अटक सकता है, कोई लीगल प्रोसेस चल रहा था वो अटक सकता है, आपने कोई लाइसेंस अप्लाई किया होता उसमें कोई प्रॉब्लम निकल सकती है, जीएसटी आदि की प्रॉब्लम निकल सकती है। यानी कि जहाँ पर भी कुछ डॉक्यूमेंटेशन आ गई, जहाँ पर भी सरकार का लेना देना आ गया, वहाँ पर क्योंकि सप्तम भाव पर है तो प्रभाव और बढ़ सकता है। और यहाँ पर अगर आपका बिजनेस बहुत कॉम्पिटिटिव लाइन में है तो यहाँ पर थोड़ा बच के रहिएगा, क्योंकि जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वो आपके विरुद्ध आपका आप जाने का प्रयास करेंगे, आपके नाम को, आपके बने बनाए नाम को ख़राब करने का प्रयास करेंगे। तो थोड़ा सा बच के रहिएगा। ये महीना क्रिटिकल है, सेंसिटिव है। ग्रहण भी लग्न में लग रहा है और ये जब ग्रहण लगेगा तो उसका पूरा इम्पैक्ट सप्तम पर भी आएगा। पच्चीस तारीख को लगेगा, लेकिन कहीं ना कहीं पहले से इम्पैक्ट दिखता है। तो इस महीने पैसा अवश्य आएगा, लेकिन बाकी चीज़ें थोड़ा सा तंग करेंगी, क्योंकि सप्तम से बारहवां स्थान शनि और मंगल युक्त है, यानी कि अचानक से उथल पुथल, मशीनरी का काम है, मशीनरी खराब हो सकती है। आपका कोई मैन्युफैक्चरिंग का बड़ा है, आपने बहुत बड़ी यूनिट डाली हुई है, अचानक से यूनिट कोई कोई ना कोई मशीनरी खराब हो जाएगी, मैन पावर में प्रॉब्लम आ जाएगी। आपकी मैन पावर जो है या तो छुट्टी पे जाना शुरू कर देंगे या ढंग से काम नहीं करेंगे, कोई स्ट्राइक हो सकती है या कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये महीना थोड़ा बिजनेस के लिए कष्टकारी रह सकता है। संभल कर रहना है आपको, बहुत एहतियात बरतनी है। विशेष प्रेडिक्शंस, संभावनाएं तलाशते रहिएगा, लेकिन पुरानी गलतियां यहाँ पर मत दोहराइएगा। और लग रहा है कि पुरानी गलतियां दोहराएंगे और इस बार जो पुरानी गलतियां हैं वो बहुत बड़ा नुकसान करवा के जाएंगी। केयरफुल रहेगा हमेशा, अपॉर्चुनिटीज़ अवश्य आएंगी नहीं, लेकिन बहुत संभल कर आपको आगे बढ़ना है। कोई भी एग्रीमेंट ऐसा साइन मत कर दीजिएगा जहाँ पर आपने एकदम एक्साइटमेंट होकर चीज़ों को आगे बढ़ा दिया और फिर बाद में चला कि पता कि वो एग्रीमेंट में बहुत हिडन क्लॉज थे और बाद में जाके फंस गए। क्रिएटिविटी अवश्य रखिएगा, हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढने का प्रयास कीजिएगा, लेकिन जितना एहतियात बरत सकते हैं, जितना ओवर एक्साइटमेंट कम रख सकते हैं और जितना गुस्से पे कंट्रोल कर सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। थोड़ा सा सेंसिटिव महीना है, इसमें मैं इसमें मुझे कोई डाउट नहीं लग रहा, महीना बहुत आसान नहीं बीतेगा। है इनकम इन्वेस्टमेंट एक्सपेंसेस की तरफ। इनकम के हिसाब से महीना ठीक ठाक है। आ, कारण यह है कि मंगल आपके लाभ स्थान को देखेंगे पंद्रह तारीख तक, शुक्र की भी दृष्टि रहेगी और अर्थ त्रिकोण में बहुत सारे ग्रह आ जाएंगे, तो ठीक है, पैसा आएगा। हाँ, क्योंकि शुक्र छठे घर में चले जाएंगे सात तारीख के बाद। जो धन कमाने की कैपेसिटी, धन कमाने की जो एक एक स्टेबिलिटी होती है या फिर वो जो एक गति होती है उस पर थोड़ा सा विघ्न डालेंगे, तो पैसा थोड़ा अटक कर आ सकता है, लेकिन धन प्राप्ति के लिए महीना अच्छा है। इन्वेस्टमेंट की बात करें तो शुरुआती दस दिन अच्छे हैं, बीच के दस दिन भी ठीक ही है, अंतिम दस दिन में नुकसान हो सकता है, केयरफुल रहेगा। खर्चों की बात करें तो मैंने कहा था शुरू में ही बढ़ेंगे। सूर्य यहाँ पर आ जाएंगे पंद्रह चौदह तारीख को, तो लग्न को देखेंगे और वैसे भी ग्रहण लग रहा है लग्न में, तो खर्चे बहुत बढ़ेंगे। इस महीने आ, सरकारी कार्यों पर बहुत खर्चा होगा, अपनी इमेज पर बहुत खर्चा आप करेंगे, अपने लाइफस्टाइल पर खर्चा करना पड़ेगा। घर पर गैर ज़रूरती खर्चे बहुत होंगे, ज़रूरती भी होंगे लेकिन गैर ज़रूरती ज़्यादा होंगे। आ, वाहन पर बहुत बड़ा खर्चा हो सकता है, छोटा मोटा नहीं, बहुत बड़ा खर्चा। घर की मरम्मत पर बहुत बड़ा खर्चा हो सकता है, यानी कि कोई पाइप ही फट गया आपका, पाइप में कोई प्रॉब्लम आ गई, कोई अचानक से सीलन आ गई, या कोई बिजली का कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया, आपकी वायरिंग में कोई प्रॉब्लम आ गई, तो घर की मरम्मत पर, घर के रखरखाव पर बहुत बड़ा खर्चा होगा इस महीने। यात्राओं पर बहुत खर्चा होगा, दवाइयों पर बहुत खर्चा होगा, और इसके साथ ही इमोशनल बाइंग बहुत करेंगे। एक इमोशनल बाइंग नाम की चीज़ भी आजकल बहुत लोगों को तंग करती है, जब थोड़ा सा सेंसिटिव फील करते हैं ऑनलाइन, क्योंकि शॉपिंग बहुत ईजी हो गई है तो इमोशनल है सब कुछ, बहुत कुछ खरीद लिया, फिर दो दिन बाद सोचा मैंने ये क्यों खरीदा, तो ये चीज़ें भी इस, इस महीने ज़्यादा आपको तंग करेंगी। थोड़ा सा मिश्रित सा महीना इस संदर्भ में दिख रहा है। चलते हैं लव एंड रिलेशनशिप की तरफ। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन से शुरू करेंगे। बहुत अच्छा महीना तो नहीं कहूँगा, महीने के अंत में अचानक से कुछ ऐसे हालात बन सकते हैं जहां पर थोड़ी बातचीत स्टार्ट हो जाए, लेकिन बहुत पॉजिटिव महीना नहीं है। नए रिलेशनशिप के लिए संभावना है थोड़ी, लेकिन उसकी संभावना कहीं ना कहीं शुरुआती दस दिन ही मान के चलिए, सात तारीख तक जब तक शुक्र है तो पहले ही जो दस दिन है वहाँ पर ही थोड़ी संभावना है, उसके बाद संभावना नहीं बनती। अब बात करते हैं जो लोग रिलेशनशिप में हैं। देखिए, पंचम में मंगल शुक्र की युति रहेगी सात तारीख तक, ये अच्छा है लेकिन थोड़ा बुरा भी है। मंगल उच्च के है, यानी कि एग्रेशन बहुत चल रहा होगा ऑलरेडी, लेकिन शुक्र यहाँ पर है, लेकिन वो थोड़ी सी इंटीमेसी भी रहेगी जिसके कारण चीज़ें संभल जाएंगी। प्रॉब्लम बढ़ेगी रिलेशनशिप में जब राशियों के, जब ग्रहों के राशि परिवर्तन होना शुरू होंगे। सात तारीख को बुध यहाँ पे आ जाएंगे आपके सप्तम में और शुक्र छठे घर में आ जाएंगे, तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम स्टार्ट होगी क्योंकि यहाँ पर मंगल अकेले बच जाएंगे और फिर उसके कारण लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा, एग्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगी। इसके बाद भी राशि परिवर्तन होंगे तो सूर्य आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे और मंगल आपके छठे घर में आ जाएंगे। अब इसका प्रभाव नेगेटिव उनके लिए हो सकता है जो कहीं ना कहीं उस दौर में थे जहां पर उनको अपने रिलेशनशिप को मैरिड लाइफ की तरफ लेके जाना था। अब वहां पर जब वो सिचुएशन आएगी वहां पर कमिटमेंट इश्यूज आएंगे। रिलेशनशिप तो, तो ठीक था, लेकिन शादी के बाद जब आगे बढ़नी शुरू होगी तो दोनों ही थोड़े अनकंफर्टेबल हो, जा, हो जाएंगे, स्पेशली आपके पार्टनर, और उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो मैं ये कहूँगा कि इस महीने आ, आगे भी टाइम है, ऐसा तो नहीं कि ख़त्म ही हो गया सब कुछ। इस महीने एटलीस्ट अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो वो जो एक एक जो बहुत बड़ा स्टेप लेना है, आ, जो लांघना है वो स्टेप कि हाँ अब रिलेशनशिप को मैरिड लाइफ की तरफ बढ़ाना है या मैरिज की तरफ बढ़ाना है, घर वालों को इन्वॉल्व करना है, उन सब चीज़ों से इस महीने बचिएगा। बाद में ट्राई कर लीजिएगा अप्रैल मई में, लेकिन इस महीने उस, उन सब चीज़ों पर मत जाएगा। और क्योंकि पंचम से दूसरे घर में इतने सारे ग्रह हैं जिसमें मंगल शनि की युति थोड़ी ज़्यादा कष्टकारी है, तो अपनी वाणी पर कंट्रोल रखिएगा अगर आप चाहते हैं कि रिलेशनशिप ठीक ठाक चले, क्योंकि वाणी पर कंट्रोल ना रहने के कारण प्रॉब्लम इस महीने बहुत ज़्यादा आएगी। विशेष प्रेडिक्शंस, इंटीमेसी दिख रही है, अट्रैक्शन दिख रहा है, लेकिन स्ट्रेस बहुत रहेगा। कई बार आप रिलेशनशिप को छोड़कर भागने का भी आपका मन करेगा। ब्रेकअप नहीं करूंगा, लेकिन आपको कभी-कभी होता है ना कि एक ब्रेक चाहिए होता है, वैसा ये महीना दिख रहा है जहाँ पे आपको एक ब्रेक अपने रिलेशनशिप से थोड़ा चाहिए रहेगा। और अगर ऐसा लगता है मन में कि आपको अपनी एक स्पेस चाहिए तो अवश्य लीजिएगा, क्योंकि आज का टाइम ऐसा है कि हमारा जीवन बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो चुका है और हमारे मन को, मस्तिष्क को, आत्मा को ब्रेक नहीं मिलती, क्योंकि हम आ, कहीं ना कहीं या तो काम कर रहे होते हैं या फिर आ, नहीं तो अपने मोबाइल्स पे लगे होते हैं, सोशल मीडिया, दुनिया भर की चीज़ें। तो मन को मस्त, जो पहले आज से 20 साल पहले लोगों में शांति थी वो इसलिए थी क्योंकि आ, अपने काम करने के बाद एक सुकून होता था जीवन में। आज के टाइम में वो नहीं है, इसलिए अपने लिए एक फ्री स्पेस निकालना चाहिए जिसमें थोड़ा सेल्फिश भी बनेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लड़ाई झगड़े इस महीने बहुत होंगे और कहीं ना कहीं रिबेलियस सा नेचर रहेगा, विद्रोही सा नेचर रहेगा जो थोड़ा सा तंग करेगा। तो मिश्रित सा महीना दिख रहा है। चलते हैं वैवाहिक जीवन की तरफ। वैवाहिक जीवन के हिसाब से बहुत अच्छा नहीं दिख रहा।
प्रॉब्लम्स आना शुरू होंगी सात तारीख से ही, जब बुध नीच के हो जाएंगे सातवें घर में, मैरिड लाइफ का हाउस है, और शुक्र भी यहाँ पे आ जाएंगे। शुक्र की अवस्था भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मैं बता चुका हूँ शुक्र का छठे घर में प्रभाव अच्छा नहीं होता, क्षीण हो जाते हैं, और वो प्रभाव नेगेटिव और बढ़ेगा मैरिड लाइफ पर जब बुध भी यहाँ पर आ जाएंगे और मंगल यहाँ पर आ जाएंगे। सूर्य सप्तम में कहीं ना कहीं एक सेपरेटर का काम करते हैं और राहु भी यहाँ पर है, यानी कि वो जो ग्रहण दोष बनेगा सातवें घर में, ये बहुत अच्छा नहीं होगा। बुध भी है, नीच के है, लग्न के स्वामी है। ये महीना मैरिज लाइफ के लिए बहुत कष्टकारी रहेगा। ऑलरेडी मैं ये बता चुका हूँ कि आ, कन्या के लिए मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स पहले ही आना शुरू हो गई होंगी नवंबर से, जब राहु सप्तम में आए थे, क्योंकि योग बनाते हैं जिनका विवाह नहीं हुआ था, लेकिन जिनका विवाह चल रहा था, यानी कि वैवाहिक जीवन चल रही थी अच्छी खासी, उसमें राहु आकर खलल डालते हैं। मैरिड लाइफ में डिसकंटेंटमेंट आता है, और यहाँ पे सूर्य भी आ रहे हैं, बुध भी आ रहे हैं। आ, और इससे इंपॉर्टेंट चीज़ है, सप्तम से बारहवां स्थान मंगल शनि युक्त हो गया, बहुत लड़ाई झगड़े होंगे, आ, बहुत एक दूसरे को कोसा जाएगा, और कई लोग इस महीने डाइवोर्स की तरफ भी बढ़ेंगे, जिनकी ऑलरेडी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम चल रही थी, जो कहीं ना कहीं थोड़ा सा सोच रहे थे कि चीज़ें ठीक हो जाएंगी, ठीक हो जाएंगी। इस महीने कई बार ऐसा योग बनेगा, कई बार ऐसा होगा जहाँ पर मन में ये विचार आएगा कि हाँ अब और नहीं, अब कहीं ना कहीं लीगल प्रोसीडिंग्स ही बढ़ानी है। तो ये महीना मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं है। कई लोगों के बीच में प्रॉब्लम्स आएंगी और जैसे मैंने कहा कई लोगों का इवन डाइवोर्स तक जो चीज़ें हैं वो पहुंच सकती है। लग्न में भी क्योंकि ग्रहण लग जाएगा तो महीने के अंत में प्रॉब्लम्स और बढ़ेंगी। जैसा मैंने कहा लग्न पर ग्रहण हर चीज़ पर प्रभाव डालता है, तो महीना मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं है। आते हैं स्टूडेंट्स की तरफ, एग्जाम से शुरू करेंगे। पहले दस दिन ठीक ठाक है, लेकिन मन भ्रमित रहेगा। बीच के दस दिन अच्छे हैं, अंतिम दस दिन भी अच्छे हैं। स्टूडेंट्स के लिए महीना ठीक ठाक है। पंचम में क्योंकि मंगल रहेंगे जो उच्च के हैं, पंद्रह तारीख तक ये अच्छा है। शुक्र यहाँ से निकल जाएंगे, यहाँ पे आ जाएंगे तो थोड़ा सा जो मन भ्रमित हो रहा था वो भी कम होगा। और उसके बाद आ, मंगल का यहाँ पे आना भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए अच्छा है। प्रॉब्लम होगी बुध का नीच का होना। बुध यहाँ पर आ जाएंगे सात तारीख को, नीच के हो जाएंगे राहु के साथ, तो सात तारीख के बाद मन उल्टी ही डायरेक्शन में भाग जाएगा, यानी कि आप जो कर रहे हैं उससे एकदम मन भटक जाएगा। नई नई चीज़ें विचार करना शुरू कर देंगे, नहीं ये मैं जो कर रहा हूँ या कर रही हूँ अच्छा नहीं है, मुझे कुछ और करना चाहिए, और फोकस थोड़ा सा कम हो जाएगा। मन दसों डायरेक्शन में भागेगा और जो मन पर कंट्रोल नहीं कर पाएंगे तो प्रॉब्लम होगी। तो और कुछ सरकारी कार्य भी अटक सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपका कोई एडमिशन लेटर आना था, कोई ऑफर लेटर आना था, कोई एग्ज़ाम का कुछ जो परमिट्स वगैरह आते हैं वो आने थे, तो जहाँ पे लिखा पढ़ी के काम आ गए वो भी आपके कार्य अटक सकते हैं। तो थोड़ा मिश्रित सा महीना है, ध्यान दीजिएगा। कंफ्यूजन बहुत रहेगी, शॉर्टकट्स लिए तो बहुत भारी पड़ेंगे, और इसके साथ ही कहीं ना कहीं ओवर प्लानिंग, ओवर थिंकिंग भी दिख रही है। तो थोड़ा मिश्रित सा ही महीना है स्टूडेंट्स के लिए। है सेहत की तरफ, सेहत के लिए महीना अच्छा नहीं है, शुरू में ही कह चुका हूँ, फिर से दोहराऊंगा। बड़े कारण दो हैं, एक तो बुध का यहाँ पे आ जाना, नीच का हो जाना, और आपके आ, लग्न में ग्रहण का लगना, ये सबसे बड़े कारण होंगे। इसके साथ ही सूर्य का यहाँ पे आ जाना चौदह तारीख को, और शुक्र का और मंगल का छठे घर में होना। अब मंगल का छठे घर में होना रोग के लिए बुरा, मतलब कि रोग से व्यक्ति को मुक्त कर सकता है, लेकिन अकेले नहीं है, शनि भी है शुक्र भी है, तो ये भी थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ाएंगे। और बुध नीच के हो रहे हैं, जब भी लग्न का स्वामी नीच का होता है, लग्न में कोई नीच का ग्रह आता है, वक्री ग्रह आता है, मैं बता बता चुका हूँ कई कॉम्बिनेशन, ये हमेशा सेहत खराब करते हैं। और ग्रहण का लग्न में लगना ये सबसे नेगेटिव चीज़ है। और ग्रहण का इम्पैक्ट कम करीबन दस दिन पहले लगना शुरू हो जाता है। होलाष्टक से मान के चले कि जब से होलाष्टक लग जाएगा, क्योंकि होली पर ही ग्रहण लग रहा है, तो वहीं से कहीं ना कहीं प्रभाव उससे पहले से आना शुरू हो जाएगा। बहुत एहतियात बरतना है। वैसे भी कन्या लग्न है, थोड़ा सा सेहत में प्रॉब्लम चलती ही रहती है, ईएनटी के रोग रहते हैं, स्किन डिसऑर्डर्स बहुत रहते हैं, कई ऐसे रोग होते हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको इस महीने वेदना दिख रही है, शारीरिक एवं मानसिक रोग रोगों से थोड़ा सा तंग रहेंगे। क्या क्या चीज़ें ज़्यादा तंग करेंगी? पेट के रोग, digest digestive disorders, infection, skin disorders, kidney संबंधित रोग, लिवर संबंधित रोग, इंटेस्टाइन से जुड़े रोग, ऑटोइम्यून डिजीज अगर कोई है, रक्त विकार कोई है, तो ये सब ज़्यादा तंग करेंगे। शुरुआती दस दिनों में जिनको हृदय कोई रोग है बहुत केयरफुल रहेगा। बीच के दस दिन में हार्मोनल प्रॉब्लम, वाटर रिटेंशन, नसों की प्रॉब्लम, अंतिम दस दिन में स्किन डिसऑर्डर, पेट के रोग, लिवर के रोग और नसों के रोग तंग करेंगे। उपाय की बात करते हैं। सबसे पहले सेहत क्योंकि अच्छी नहीं दिख रही, तो आपको सबसे पहले तो ये उपाय एक ही दिन कर लीजिएगा। महादेव का दूध और केसर और चंदन के पाउडर, यानी कि एक पात्र में दूध लेना है, चंदन और केसर मिलाना है, इससे अभिषेक करना है। जब अभिषेक कर रहे हो तो ओम रुद्राय नमः मंत्र का जाप कीजिएगा और उसके बाद महामृत्युंजय मंत्र का एक सौ आठ बार जाप कीजिएगा और गंगा जल से फिर पुनः स्नान कराकर 21 बेलपत्र अर्पण कीजिएगा महादेव को। फिर गणपति जी को आठ लड्डुओं का भोग लगाइएगा, खीर का भोग लगाइएगा और चार घी के दिए अर्पण उनको कर कर गणेश चालीसा का चार बार पाठ कर कर मंदिर में कुछ गणेश चालीसा की पुस्तकों का दान करना है। और जो वहाँ के ब्राह्मण देवता है, पंडित जी हैं, पुरोहित जी हैं, उनको भी कुछ दान करके आएगा। देखिए जो मंदिर जा सकता है वहाँ पे जाके करेंगे अच्छा है, नहीं कर सकते तो घर में रहकर जितना यथासंभव होता है कीजिएगा। मंदिर की ऊर्जा अच्छी होती है, अलग होती है। घर में जो मंदिर होता है उसको मंदिर नहीं, उसको पूजा स्थल कहा जाता है। वहाँ पे साधना कर सकते हैं। लेकिन ये जो उपाय है ये मंदिरों में अच्छा प्रभाव देते हैं, तो अपने आसपास के मंदिर जाइए। सनातनी है तो मंदिर जाना तो आपका कर्तव्य है, नहीं जाएंगे तो फिर क्या फ़ायदा सनातनी होने का। अवश्य जाइएगा, नहीं जा सकते तो घर में रहकर कीजिएगा। आशा करता हूँ वीडियो काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।